नमस्कार दोस्तों, studyservice की इस क्लास में जो है आप सभी का स्वागत है और आज की क्लास जो है आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। प्रीवियस क्लासेस जिसने नहीं देखी है तो वो जाकर के प्लेलिस्ट में जाकर के अपनी क्लासेस को कंप्लीट कर ले। और मैं बता दूँ कि अगर आपने studyservice को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। साथ ही मैं बता दूँ, studyservice की अपनी प्ले स्टोर पे ऐप है जिसमें आप पेड कोर्सेज भी हमारे परचेज कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज जो है डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम के लिए आपको वहाँ पे मिल जाएँगे। चलिए, ये वाली क्लास आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है तो आप इसे जो है सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को और वीडियो को लाइक जरूर करें अगर आपको हमारा जो है प्रयास अच्छा लग रहा हो। चलिए स्टार्ट करती हूँ मैं आज की क्लास को। आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं वैदिक एजुकेशन सिस्टम। तो भारत में जो है वैदिक टाइम पीरियड में इंडिया में जो है इंडियन वैदिक एजुकेशन सिस्टम भी आप इसे बोल सकते हैं, यानी कि भारतीय वैदिक शिक्षा पद्धति या प्रणाली के बारे में आज जो है हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बता दूँ कि ये शिक्षा का मीनिंग क्या होता था इसमें। उस समय जो शिक्षा का मतलब होता था कि बच्चे जो है अगर परिवार में शिक्षा जो ग्रहण करते थे तो परिवार में जो शिक्षा होती थी वो आपकी रहती थी विद्यारंभ शिक्षा या एजुकेशन, या फिर मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ आपको विद्यारंभ संस्कार बोलते थे उस समय। और जो शिक्षा जो है आपकी गुरुकुलों में दी जाती थी उसे कहते हैं आपका उपनयन संस्कार, उसे कहा जाता था उपनयन संस्कार। तो अगर कभी ये वर्ड आ जाए तो आपको पता होना चाहिए कि उपनयन संस्कार क्या है जो आपको गुरुकुल में दिया जाता था। सॉरी, स्पेलिंग्स का ठीक कर देती हूँ मैं थोड़ा सा। तो जो आपको गुरुकुल में दी जाती, दी जाने वाली शिक्षा थी वो शिक्षा आपकी उपनयन संस्कार होता था। और जो विद्यारंभ था ये आपको जो है घरों में ही या फिर कह सकते हैं कि आपका जो है परिवार में ही। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये दो वर्ड्स आपको पूछे जा सकते हैं। परिवार के अंदर दी जाने वाली शिक्षा को विद्यारंभ शिक्षा के, संस्कार कहते थे और गुरुकुलों में जो प्राप्त करते थे जाकर के शिक्षा उसको आप जो है उपनयन संस्कार कहते थे। इसके अलावा और भी शिक्षा जैसे आपके, अ, आपको जो है कला और कौशल यानी कि आपकी स्किल डेवलपमेंट से रिलेटेड जो आपकी एजुकेशन होती थी उसको जो है ट्रेनिंग, अ, के आधार पे दिया जाता था और ये जो है अलग-अलग सब्जेक्ट पे आपको दी जाती थी जिसको आप जो है कौशल में प्रशिक्षण, अ, को जो है, अ, कह सकते हैं। कौशल में प्रशिक्षण का मतलब है यानी कि आपको जो ट्रेनिंग पे आपकी स्किल्स को डेवलप करने के लिए जो ट्रेनिंग दी जाती थी उसको भी शिक्षा ही कहा जाता था। तो मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पे विद्यारंभ संस्कार था और उपनयन संस्कार था। तो आपको इससे रिलेटेड जो है ये दो टर्म्स आपसे पूछी जा सकती है। तो चलिए ये वाला आपको जो है दो टर्म्स अच्छे से क्लियर होगी होगी। अब हम बात कर लेते हैं कि वैदिक काल में एजुकेशन सिस्टम कैसा था। तो नंबर वन, पहले हम बात करेंगे प्रारंभिक यानी कि प्राइमरी प्राइमरी एजुकेशन की बात करते हैं कि उस समय भी जो है प्राइमरी एजुकेशन दी जाती थी। दूसरा आपका उच्च जो है आपका उच्च शिक्षा जिसे यानी कि आप हायर एजुकेशन कहते हैं, उसकी भी थोड़ा सा हम बात करेंगे कि हायर एजुकेशन कैसे दी जाती थी। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं प्राइमरी एजुकेशन। प्राइमरी एजुकेशन की मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे ये जो थी ये वैदिक काल की प्रारंभिक शिक्षा जो स्टार्ट की जाती थी या प्रारंभिक शिक्षा की व्यवस्था जो है उसे ही प्राइमरी एजुकेशन कहा जाता था। और कहाँ से होती थी ये? फैमिली से होती थी, यानी कि आपका जो है परिवारों से जो है ये फैमिली से स्टार्ट होती थी, यानी कि परिवार से ये आपकी शिक्षा होती थी। लगभग पांच वर्ष की आयु जब बच्चे की हो जाती थी तो उस समय क्या किया जाता था, उस समय जो है कोई शुभ मुहूर्त, दिन का शुभ मुहूर्त निकाल के जो है बच्चे को स्नान वगैरह करवाया जाता था और जो कुल का पुरोहित होता था वो इस शिक्षा को जो है बच्चे को पूजा पाठ करवा करके जो है, अब शॉर्ट फॉर्म में बता रही हूँ, पूजा पाठ करवा करके जो है वो उसको स्टार्ट करवा देता था, ठीक है। और इसके अलावा फिर अगर हम बात करें और उच्च शिक्षा की अगर हम बात करते हैं, हायर एजुकेशन की बात करते हैं, तो इसके लिए जो है गुरुकुल की व्यवस्था की गई थी, है ना। इसके लिए क्या की गई थी? गुरुकुलों की व्यवस्था। जिस तरह से आज स्कूल होते हैं उस समय भी क्या होते थे, गुरुकुल हुआ करते थे। गुरुकुलों की जो है व्यवस्था उस समय जो है की होती थी। गुरुकुलों में शिक्षा प्रदान की जाती थी। इसके लिए अलग-अलग जो है क्राइटेरिया रहता था, जैसे 8 से 12 साल की आयु में जो है बच्चों को गुरुकुल में जो है प्रवेश करने के लिए जो है आयु रखी होती थी। इसके अलावा अगर कोई ब्राह्मण का बच्चा होता था तो 8 वर्ष की आयु पर, क्षत्रिय का होता था तो 10 वर्ष की आयु पर, है ना, और वैश्य के बच्चों को जो है 12 वर्ष की आयु पर। तो ये सब जो है इसमें एज लिमिट भी गुरुकुलों में आपको देखने को मिली है। तो मैं फिर से बता देती हूँ, अगर ब्राह्मण 8 से 12 साल तक टोटल, है ना। अगर कोई ब्राह्मण का बच्चा है तो उसके लिए 8 साल थी, क्षत्रिय का बच्चा था तो 10 साल थी, और वैश्य का बच्चा है तो उसके लिए जो है 12 साल की आयु जो है एज लिमिट यहाँ पे बताई गई है। और जैसे ही बच्चा जो है गुरुकुल में प्रवेश करता था तो हमें पता है कि गुरुकुल की शिक्षा के लिए उपनयन संस्कार कहा जाता था, तो वो होता था उसका, और संस्कार के बाद जो है उसकी उच्च शिक्षा जो है वो स्टार्ट हो जाती थी। तो ये जो है आपकी इतनी शिक्षा मैंने जो है दो तरह की आपकी प्राइमरी और हायर एजुकेशन के बारे में बता दिया। अब वोकेशनल एजुकेशन भी होती थी, जिसे आज जो है हम व्यावसायिक शिक्षा कहते हैं या वोकेशनल एजुकेशन जिसे हम आज के टाइम पीरियड में कहते हैं। तो उस समय क्या हुआ करता था, इस वोकेशनल एजुकेशन का या व्यावसायिक एजुकेशन का जो नाम हुआ करता था कर्म शिक्षा नाम हुआ करता था। इसे जो है वैदिक समय में कर्म शिक्षा के नाम से जाना जाता था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पूछा जा सकता है एक नंबर का क्वेश्चन। तो कर्म शिक्षा कहा जाता था। और ये जो है बच्चों की योग्यता और क्षमता यानी कि उनकी कैपेसिटी और उनकी जो है एबिलिटी जो है उसी पे बेस्ड हुआ करती थी। तो ये सब चीजें जो है वैदिक टाइम पीरियड में जो है आपकी देखने को आपको मिलती है। तो आपको पता चल चुका है कि उस टाइम भी प्राइमरी, हायर और वोकेशनल एजुकेशन हुआ करती थी, क्या-क्या कहा जाता था, कहाँ-कहाँ पे दी जाती थी, ये सब चीजें मैं आपको बता चुकी हूँ। तो I hope कि यहाँ तक आपको अंडरस्टैंड अच्छे से हो गया होगा। चलिए तो मैं इसको क्लियर करती हूँ और नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं भारत की जो हिस्ट्री ऑफ़ एजुकेशन यानी कि शिक्षा के जो इतिहास है उसके बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले हम बात करते हैं वैदिक पीरियड बिफोर। अगर वैदिक एज की बात करें तो उस समय हमें वैदिक एजुकेशन दी जाती थी जो 600 ईस्वी तक जो है मानी गई है, बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व तक मानी गई है। फिर है बुद्धिस्ट पीरियड, तो ये जो है 600 से लेके 1200 एडी तक माना गया है। फिर आता है मेडिवल पीरियड, तो यह 1200 से लेके 1800 तक है। फिर हम देखते हैं ब्रिटिश पीरियड आता है 1800 टू 1947 तक। फिर आता है पास्ट इन पोस्ट इंडियन जो है पीरियड आफ्टर 1947, तो ये आता है। तो इसमें जो है हमारे जो सिलेबस में दे रखा है हमें दो ही पूछ रखी है, वैदिक और बुद्धिस्ट पूछ रखी है। तो आज हम वैदिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। कल नेक्स्ट क्लास में जब हम करेंगे इसके एक, क्योंकि अभी ये वैदिक लूँगी मैं, उसके बाद इसके जो है आपको कल जो है नेक्स्ट क्लास में आपको इसके रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, उसके बाद जो आपको आएगा बुद्धिस्ट वाली आएगी, ठीक है। तो ये जो है अभी वैदिक पीरियड के बारे में थोड़ा बहुत आप जान चुके हैं कि किस तरह से है, लेकिन मैं चाहती थी कि आपको ये भी बताऊँ पूरा, ताकि आपको एटलीस्ट आपके माइंड में मैप बन जाए कि कौन कौन सी जो है कब कब जो है कौन कौन सी एजुकेशन जो है प्रोवाइड की गई है। तो आप एक बार जो है इसको अच्छे से देख सकते हैं कि कौन कौन सा यहाँ पे है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास आता है वैदिक शिक्षा के बारे में। तो वैदिक शिक्षा जो है आपकी, ये जो शब्द है वैदिक, या फिर कहे कि वैदिक शिक्षा जो है इसका मतलब होता है नॉलेज, यानी कि वैदिक का मतलब ये यहाँ पे नॉलेज है, जानना है। और ये कहाँ से लिया गया है वैदिक, तो वैदिक जो वर्ड है आपका ये लिया गया है वेदास से, यानी कि वेदों से, ठीक है, वेदों से लिया गया है। और वेद का मतलब क्या होता है, जानना या फिर ज्ञान, ठीक है। इसको हम कहते हैं to know. To know word से जो है हम इसे जान सकते हैं, इसका मतलब होता है जानना या फिर नॉलेज। और वेद की अगर हम बात करें तो वेद को जो है, वेद जो है हमारे सबसे ओल्डेस्ट, सबसे पुराने जो है आपके स्क्रिप्चर्स के रूप में जाने जाते हैं, स्क्रिप्चर्स के रूप में जो है जाने जाते हैं। संस्कृत स्क्रिप्चर्स आप इसे कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्क्रिप्चर्स क्या होते हैं, बुक्स हैं या फिर religious importance for a particular religions होता है, यानी कि कोई ऐसी धार्मिक जो चीजें जो आपने किताबें जो पढ़ रखी होती हैं या फिर आपको जो है ऐसी नॉलेज जहाँ से धार्मिक नॉलेज आपको मिल रही होती है, वो यहाँ पे वहीं से जो है आपको ये सब, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बता देती हूँ, मैं बुक्स बोला, स्क्रिप्चर्स मतलब बुक्स जिससे आपको धार्मिक नॉलेज मिल रही होती है, धार्मिक किताबें, जैसे बाइबल है, बाइबल जो है, बाइबल से हमें किस चीज की नॉलेज मिलती है, बाइबल जो है वो हमें देती है for Christians knowledge for Christians के लिए, है ना? और अगर हम बात करें गीता, भागवत गीता तो वो हमें फॉर हिंदू हिंदू के बारे में जो है हम वहाँ से जानते हैं। और अगर हम बात करें कुरान की तो उससे जो है हम जानते हैं अपना फॉर मुस्लिम्स। तो इसे जो है, इसी को हम कहते हैं स्क्रिप्चर्स। कौन से स्क्रिप्चर्स? तो ये आपके संस्कृत। तो ये सब चीजें आपको पता चल चुकी होंगी, इसका मतलब समझ आ चुका होगा कि इसे क्या क्या कहा जाता है और इसका क्या क्या मीनिंग होता है, ये सब आपको समझ आ चुका होगा। फिर हम चलते हैं अब नेक्स्ट अपने नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट की अगर हम बात करें, नेक्स्ट हमारे पास आता है सोर्सेज ऑफ वैदिक एजुकेशन। तो वैदिक एजुकेशन को जानने के जो स्रोत हैं या सोर्सेज है वो क्या रहे होंगे? तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि वैदिक एजुकेशन को जानने के लिए जो है हमारे पास वैदिक लिटरेचर रहा है। वैदिक लिटरेचर यानी कि वैदिक साहित्य ही जो है हमारे पास एक मात्र स्रोत रहा है जिससे हम जो है वैदिक एजुकेशन के बारे में जो है जान सकते हैं। तो वैदिक स्रोतों में क्या क्या आता है वो देखते हैं। फोर वेदास आते हैं आपके, चार वेद आते हैं, चार आपके वेद हैं, फिर सिक्स वेदांग है। तो क्या होते हैं वो मैं आपको बताऊँगी आगे। छह वेदांग है आपके, चार उपवेद है, चार उपवेद है। आपका कोई सा भी मीडियम हो डजेंट मैटर, ये कोई भी मीडियम इसमें आपकी एजुकेशन में जो है बाधा नहीं आएगा। फोर ब्राह्मण्स है, 108 उपनिषद है जिससे आपको वैदिक एजुकेशन के बारे में पता है। सिक्स सिस्टम ऑफ फिलोसफी है, दर्शन शास्त्र की जो है आपको छह यहाँ पे छह आपको जो है प्रणालियाँ बताई गई है। फिर है भागवत गीता, इससे भी आपको पता चलता है। फिर थ्री स्मृति है, तीन आपकी स्मृतियाँ हैं। तो इन सभी चीजों से जो है आपको पता चलता है अपने वैदिक एजुकेशन सिस्टम के बारे में। ये हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्सेज रहते हैं वैदिक एजुकेशन को जानने के। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं, ये भी आपको क्लियर हो चुका होगा कि कौन-कौन से सोर्सेज हैं जिससे आपको पता चलता है कि वैदिक एजुकेशन जो है वो क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंडियन सोर्स ऑफ नॉलेज। तो भारत में जो है नॉलेज का जो सोर्सेज है उसके बारे में देख लेते हैं। तो वेद है आपके, ब्राह्मण्स है, उपनिषद है और धर्मसूत्र है। तो ये जो है आपके चार के चार, यहाँ से जो है हमें एंशियंट टाइम की अगर बात करें तो जो एजुकेशन हुआ करती थी वेदों से, ब्राह्मण से आपकी, उपनिषदों से और धर्म सूत्रों से, ये इन्हीं की जो है शिक्षा हमें दी जाया करती थी। यानी कि दी शिक्षा जो है इन्हीं की शिक्षा थी हमारे पास उस समय। और ये जो है ये कौन से है, इंडियन सोर्स है। हमने बहुत सारे सोर्सेज देखे, तो मैं आपको एक एक करके जो है बताती चलूँगी। ये इंडियन सोर्सेज है, यानी कि भारतीय स्रोत है शिक्षा के, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से हैं, नेम आपको पता होने चाहिए। अब हम जो है वैदिक लिटरेचर के बारे में देखेंगे कि वैदिक जो लिटरेचर है आपका, यानी कि वैदिक साहित्य जो है वो कौन कौन से हैं और उसमें क्या क्या चीजें रहती है। तो ये है आपका वैदिक लिटरेचर, यहाँ पे लिख रखा है, जैसे कि एक मिनट रुकेंगे, तो यहाँ पे जो है वैदिक लिटरेचर के बारे में जो है लिख रखा है कि वैदिक लिटरेचर रहेगा। वैदिक लिटरेचर में क्या रहेगा, तो इसको जो है हमने एट पार्ट्स में, कितने पार्ट्स में, एट पार्ट्स में, आठ भागों में जो है डिवाइड कर रखा है। तो आठ भागों में जैसे श्रुति है आपका, तो फर्स्ट आपका श्रुति ही आएगा। तो देख लेते हैं फर्स्ट पार्ट अपना श्रुति वाला। तो श्रुति जो है आपका ये क्या कहता है, श्रुति मतलब आप सभी जानते हैं श्रुति का मतलब क्या होता है। श्रुति लिटरेचर आपको सबसे वन फर्स्ट पे जो है आपको श्रुति लिटरेचर ही देखने को मिल रहा है। अब श्रुति का मतलब क्या होता है, बेस्ड ऑन हियरिंग, यानी कि सिंपल वर्ड में अगर मैं कहूँ सुनना, है ना, बेस्ड ऑन हियरिंग, हियरिंग मतलब सुनना, तो सुनने पे आधारित जो है वो आपका क्या है, श्रुति। ठीक है, श्रुति जो है इसका ओरिजिन हुआ है डिवाइन ओरिजिन, इसका जो ओरिजिन है लिख देती हूँ ओरिजिन, तो इसका ओरिजिन है डिवाइन। डिवाइन मतलब यानी कि आ, तो डिवाइन मतलब दैव्य रूप से, यानी कि भगवान ने इसको बनाया है। माना जाता है कि किसने बनाया है, भगवान ने जो है इसको बनाया है। तो इसमें कौन कौन से हैं, इसमें वेद आते हैं आपके, ब्राह्मण आते हैं, आरण्यक आते हैं और आपके उपनिषद आते हैं। तो इन्हीं के बारे में ये आपको पता चल चुका होगा कि श्रुति में क्या आता है, जो चीजें सुनी गई हैं, ठीक है, जैसे इनको लिखा नहीं गया, जैसे वेद है उसको भी हमने क्या क्या सुना ही है ना, तो ये वेद हो गए, ब्राह्मण हो गए, आरण्यक हो गए, उपनिषद, ये सब किसमें आते हैं, श्रुति लिटरेचर में आते हैं आपके। ये फर्स्ट लिटरेचर है आपका श्रुति लिटरेचर। इसके बाद हमारा जो है सेकंड लिटरेचर देखते हैं। हमने कहा आठ भागों में बांटा गया है लिटरेचर को, तो अब सेकंड लिटरेचर देखेंगे, साथ साथ में लिखते भी चलेंगे, आप नोट करते चलेंगे। सेकंड है हमारे पास, वीडियो अच्छी लगे ना तो वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो को बनाने के लिए। आपको पता है कि बहुत सारे अभी तक ऐसे कोई स्पेसिफिक सोर्सेज नहीं आए हैं जिसमें अभी तक कोई ऐसी कोई किताब नहीं आई है जिससे आपको ये जो है आप स्पेसिफिक पढ़ सके। हाँ, बीएड प्लस आपका जो है एक्स्ट्रा जो अगर आपने एमए एजुकेशन कर रखा है, एमएड कर रखा है, तो मेरे तो एमए एजुकेशन है ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, तो मेरे पास ये सब सोर्सेज हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनके पास नहीं है ये सोर्सेज, ना ही टीचर्स के पास अवेलेबल है। तो मेरी एमए एजुकेशन हो चुकी हुई है, तो मेरे पास ये सब सोर्सेज हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो अब सब सोचेंगे पहले बोल रही पॉलिटी में भी है, हाँ मेरी डबल है उसमें, पॉलिटी में भी एमए है मेरी और मेरी एजुकेशन में भी एमए है, तो दोनों में है, तो इसीलिए मेरे पास जो है दोनों के ही सोर्सेज रहते हैं। चलिए, तो दूसरा जो है आपका लिटरेचर वो है आपका स्मृति लिटरेचर। स्मृति लिटरेचर में क्या क्या आता है आपका? स्मृति क्या होता है? मेमोरी बेस्ड। स्मृति का मतलब है आपका मेमोरी बेस्ड, मेमोरी बेस्ड यानी कि आपकी जो है आ, क्या कहते हैं, स्मृति पे आधारित, ठीक है। तो इसमें क्या क्या आते हैं? वेदांग, उपवेद, पुराण और एपिक्स। तो ये क्या क्या होते हैं मैं आपको एक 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 एक्सप्लेन करूंगी, लेकिन अभी फिलहाल आप ये लिखिए कि ये स्मृति पे बेस्ड है आपके, ठीक है। यानी कि ये बेस्ड आप, आपके जो है किस पे बेस्ड है? मेमोरी पर बेस्ड जो है उप, आपके जो है वेदांग, उपवेद, पुराण और एपिक्स। फिर आते हैं आपके वेद। तो वेद की अब बात कर लेते हैं, अब थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं इनको, वेद को एक एक करके। तो वेद जो है आपके वो कितने हैं? चार वेद है, सभी ने हिस्ट्री में भी पढ़ रखा होगा ना, क्योंकि ज्यादातर जिसने हिस्ट्री पढ़ी है ना, जिसका भी सब्जेक्ट हिस्ट्री रहा होगा पहले, तो उसने जो है ये पढ़ रखा है कि वैदिक पीरियड पढ़ रखा है ना, तो उसमें जो है वेद पढ़ रखा होगा आपने, तो वही वेद हम यहाँ पे भी नॉलेज का अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें पता है चार वेद आते हैं, ऋग्वेद आता है, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ठीक है। तो ये समझना आपके लिए बहुत ही इजी है। वेद की अगर मैं बात करूं, ऋग्वेद की सबसे पहले हम बात करते हैं, तो ऋग्वेद में अगर हम बात करते हैं तो इसमें एक हजार दो, एक हजार अट्ठाईस श्लोक है। कितने श्लोक हैं? 1028 श्लोक है। और इसमें जो आपके प्रीस्ट है यानी कि जो पंडित है आपके, जो इसमें पंडित है, मैं साथ में लिखती इंग्लिश में रहूंगी, बोलती हिंदी में भी रहूंगी, ठीक है। तो प्रीस्ट जो है आपके यानी कि जो पंडित है उसे क्या कहा जाता है इसमें? तो उसे कहा जाता है होत्री, होत्री उसे कहा जाता है होत्री। और साथ ही साथ में जो है जो गायत्री मंत्र है आपका, तो गायत्री मंत्र जो है वो कहाँ से लिया गया है? जो आप ओम भूर्भुवः स्वः पढ़ते हैं, तो गायत्री मंत्र भी जो है वो आपका यहीं से लिया गया है, यानी कि ऋग्वेद से लिया गया है। इसके अलावा और बहुत सारी चीजें आपने हिस्ट्री में पढ़ रखी होंगी, फिलहाल हम उन्हें जो है अनहाइड कर रहे हैं, सॉरी हाइड कर रहे हैं, और जो चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट थी उनको हमने जो है यहाँ पे हाईलाइट किया है, ठीक है। उसके बाद हमारा सेकंड आता है यजुर्वेद, तो मैं इसे रफ कर देती हूँ, आपने लिख लिया होगा। अब हम बात कर लेते हैं यजुर्वेद की। यजुर्वेद की अगर मैं बात करूं, यजुर्वेद जो है इसमें जो आपका प्रीस्ट हुआ करता था, यानी कि जो आपके जो है पंडित हुआ करते थे, अधर्वायु प्रीस्ट, अधर्वायु ठीक है, और इसमें जो है हमने बात की है, इसमें क्या डिस्क्राइब किया है, तो इसमें रिचुअल एंड सेक्रीफाइसेस, तो इसमें जो डिस्क्राइब किया गया है, डिस्क्राइब रिचुअल्स, रिचुअल्स यानी कि जो भी आपके रीति रिवाज है, है ना, उनके बारे में जो है यहाँ पे बात की गई है। जो भी आप जो है धार्मिक अनुष्ठान करते हैं, यज्ञ करते हैं, उन सब के बारे में जो है यजुर्वेद में आपको बताया गया है। Third one is Samaveda. Samaveda is related to music, तो ये जो है म्यूजिक से रिलेटेड है, संगीत से संबंधित है। तो जो भी आपके जो सारे गामा पा जो भी दे रखे हैं वो यहीं से आए हैं। कहाँ से आए हैं? सामवेद से आपके आए हुए हैं। और सामवेद की अगर हम पृष्ठ की बात करें, सामवेद के पृष्ठ की बात करते हैं कि इसमें जो पंडित हुआ करता था उसे क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है उद्गात्री। उद्गात्री, उद्गात्री उसे कहा जाता है। फिर हमारे पास आता है अथर्ववेद। तो अथर्ववेद जो है वो रिलेटेड टू क्या है, मैजिकल स्पेल्स, यानी कि जादू टोनों से, सीधी सी बात, सिंपल सा बोल रही हूँ, ठीक है, मैजिकल स्पेल से रिलेटेड है, यानी कि जो भी जैसे जो बहुत सारे जो है, अब क्या कहूँ, जादू टोना ही बोल रही हूँ, सिंपल वर्ड यूज कर रही हूँ, तो वो अथर्ववेद में क्या है आपका जादू टोना से संबंधित है। साथ ही साथ में मेडिसिन से रिलेटेड भी है कि आ, कौन सी मेडिसिन जो है कौन सी बीमारी के लिए यूज होते हैं, वो सब सब जो है आपका अथर्ववेद में बता रखा है। तो मैंने बिल्कुल ही शॉर्ट फॉर्म में आपको बताया है, एक एक दो दो वर्ड में बता दिया है, और I hope कि आपको जो है ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा एक दो दो वर्ड में, क्योंकि ज्यादा अगर मैं डिटेल में बताऊंगी तो आप भी कंफ्यूज हो जाएंगे, और जितना जरूरी है आपके लिए उतना ही जानिए, ठीक है। चलिए, तो फिलहाल हम देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास जो है आप देख रहे हैं, जैसे हमारे पास यहाँ पे जो है आरण्यक आएंगे आपके। आरण्यक की अगर हम बात करते हैं, आरण्यक की अगर हम बात करते हैं, हिंदी में भी आरण्यक ही आप बोलेंगे, तो ऐसे ग्रंथ थे ये जिनको जंगल में या वन में जो है वो लिखे गए थे। आपने देखा होगा, बहुत आपने हिस्ट्री जब पढ़ी थी आपने देखा होगा कि आरण्यक का मतलब क्या होता है कि जंगलों में जो है क्या किया जाता था, ज, जो है जो टीचर हुआ करता था वो वहीं पे जो है उनको पढ़ाया करते थे, स्टूडेंट उनके पास बैठ करके जो है जंगलों में पढ़ा करते थे। तो वही है यहाँ पे जो आपने हिस्ट्री में पढ़ रखा, बिल्कुल यहीं पे वो ही लिखा, concluding portion of the Brahmans contain to the philosophy of Germans and Rishi in the forgets. तो यहाँ पे ये आप लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, बट मैं सिंपल वर्ड में कह रही हूँ कि ये ऐसे ग्रंथ हैं जो जंगल या वन में लिखे गए हैं, ठीक है। चलिए, तो जो आपको शब्दों में बिल्कुल सिंपल शब्दों में समझ आ सकता है तो उसको ज्यादा टफ बनाने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, भाषा कोई सी भी हो, बस ये होना चाहिए कि वो समझ आ जाए। फिर आते हैं उपनिषद।
तो उपनिषद की अगर हम बात करते हैं, उपनिषद जो है कितने हैं? 108 उपनिषद है, सभी जानते हैं, एक नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। दूसरा, जैसे सत्यमेव जयते हैं वो कहाँ से लिया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो वो मुंडका उपनिषद से लिया गया है, ये भी सभी जानते होंगे, नॉर्मली सबने पढ़ रखा है जीके में, ठीक है, तो वही यहाँ पे बताया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हम कहते हैं पुराण। पुराण की अगर बात करें तो हमारे पास जो है टोटल जो है कितने पुराण हैं? पुराणों की अगर हम बात करें तो 18 पुराणों की हम यहाँ पे बात करते हैं और इसमें जो है 18 ही पुराण है आपके, है ना, 18 पुराण है, जिसमें आपके विष्णु पुराण, मत्स्य पुराण एक्सेट्रा जो इंपॉर्टेंट थे वो मैंने एक दो नाम लिख दिए हैं, बाकी आपको पता ही कि 18 है तो 18 के 18 नाम रटने की जरूरत नहीं है, आपको पता होना चाहिए कि कौन से पुराण जो है होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है, नेक्स्ट हमारे पास आता है एपिक्स। तो एपिक्स जो है वो रिलीजियस बुक्स ही बोल सकते हैं आप, धार्मिक ग्रंथ बोल सकते हैं। एपिक्स जैसे कि रामायण जो है वो किसने लिख रखी है? वाल्मीकि ने, एक नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। महाभारत जो है वो किसने लिखी है? वेद व्यास ने। लेकिन यहाँ पे एडिशनल मैंने एक और आपको क्वेश्चन यहाँ पे जो है ऐड किया है। फर्स्ट अगर हम epic epic writer in world की बात करें तो कौन थे? आपके होमर थे। इन्होंने क्या लिखा? इलाद और ओडिसी। तो इन्होंने जो है ये बुक लिख रखी है, तो आपको पता होना चाहिए होमर और फर्स्ट एपिक राइटर्स है, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए। और बाकी एपिक्स क्या होता है वो आपको पता चल चुका है, जो भी धार्मिक किताबें होती है आपकी या जिस सोर्सेज होते हैं, सोर्सेज तो क्या ही बोले, सोर्सेज ही होती है वो सारी की सारी, वैसे वैदिक लिटरेचर की सोर्सेज ही है सारे। उसके बाद आते हैं वेदांग। तो वेदांग कितने होते हैं? छह होते हैं, ठीक है। वेदांग कितने हैं आपके? छह है। तो यहाँ पे अब हम दर्शन शास्त्र की बात करेंगे, फिलोसफी की बात करेंगे, दर्शन शास्त्र की बात कर लेते हैं। तो दर्शन शास्त्र की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो सबसे पहले इसमें आता है पूर्व मीमांसा। दर्शन शास्त्र में क्या क्या आएगा वो आप देखेंगे। नंबर वन पूर्व मीमांसा, सेकंड न्याय, थर्ड जो है वैशेषिक और फोर्थ है सांख्य और फिफ्थ है आपका योग और सिक्स्थ है आपका उत्तर मीमांसा, जिसे आप ब्रह्म सूत्र भी बोल देते हैं। अगर मैं बीच में आ रही हूँ तो मैं साइड में हो जाती हूँ और आप इसे जो है अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है आप इसे जो है एक बार दर्शन शास्त्र को जो है नोट कर लीजिए। पूर्व मीमांसा, न्याय, वैशेषिक और सांख्य, योग, उत्तर मीमांसा। उत्तर मीमांसा को जो है आप ब्रह्म सूत्र भी बोल देते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो ये भी आपको दर्शन शास्त्र के बारे में पता चल गया। इसके बाद अब हम देख लेते हैं कि जो हमने आज वैदिक सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम देखा, उसके क्या एम्स और ऑब्जेक्टिव है वैदिक एजुकेशन में। तो वैदिक एजुकेशन के जो भी आपके उद्देश्य हैं, एम्स है, उसके बारे में देखेंगे क्या उद्देश्य है इसके। फर्स्ट आता है आपका सेल्फ रियलाइजेशन। सेल्फ रियलाइजेशन का मतलब क्या होता है? सेल्फ रियलाइजेशन यानी कि खुद को जानना।
है ना। तो सेल्फ रियलाइजेशन को वैदिक एजुकेशन में जोड़ा गया है, यानी कि सबसे ज्यादा जरूरी था वैदिक एजुकेशन में फोकस किया जाता था सेल्फ रियलाइजेशन पे, अपने आप को जानने पे। क्यों जानना चाहते थे? क्योंकि जीवन के चक्कर से छूटने के लिए, है ना, मुक्ति पाने के लिए। तो कह सकते हैं कि मोक्ष की प्राप्ति के लिए ये जरूरी था कि खुद को जाने और जो है मोक्ष की ओर जो है अपने जीवन को जो है मोक्ष की ओर लेकर के जाए, तो मोक्ष की प्राप्ति हो सके हमें। इसलिए हम जो है हमारा ये वैदिक एजुकेशन में लक्ष्य हुआ करता था सेल्फ रियलाइजेशन। सेकंड है रिलीजियसनेस। रिलीजियसनेस यानी कि धार्मिक, धर्म से संबंधित। तो इसमें जो मेन रोल रहता था वैदिक एजुकेशन का वो क्या रहता था? मेन रोल जो था वो था धर्म का, है ना। मेन रोल जो था वो रिलीजन का रोल रहता था, या फिर कह सकते हैं कि आपका धर्म का रोल रहता था। फिर है एजुकेशन फॉर वाइडली वाइडलीनेस। तो यहाँ पे जो है वाइडलीनेस आएगा। तो इसमें क्या किया जाता था कि जो एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जाती थी, इसका एम या उद्देश्य क्या था? हैप्पीनेस हुआ करता था। क्या हुआ करता था? हैप्पीनेस, यानी कि खुशी से रहना। तो यहाँ पे हैप्पीनेस जो है एम या लक्ष्य हुआ करता था कि हम जब मुक्ति प्राप्त कर लेंगे तो हम किस तरह से जो है खुशी प्राप्त करेंगे, स्ट्रेस से कैसे मुक्त रह सकते हैं, मोक्ष की प्राप्ति के लिए जो है हम क्या कर सकते हैं। वो सोचते थे कि अगर हमें मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी तो हम बहुत ही खुश हो जाएँगे, बहुत ही हैप्पीनेस होगी हमारी लाइफ में, स्ट्रेस नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, है ना। यही तो उस टाइम का जो है मेन मकसद। आपने देखा होगा ना, जैसे आप जब कोई रिलीजियस बुक्स उठा करके पढ़ते होंगे या स्पिरिचुअल चीजों को सुनते होंगे, जब हम क्या कहते हैं कि यार हम कहीं ना कहीं जो है कनेक्टेड हो रहे हैं ना, तो मतलब हम कहीं ना कहीं चाहते हैं कि हमें जो है बार बार इस जीवन के चक्कर से जो है मुक्ति मिल सके, इसलिए हम उन चीजों को जो है बार बार हम जो है रिलीजियस जो भी चीजें होती है उनको अपनाने की चाहत रखते हैं ना। तो वही सब चीजें यहाँ पे भी एम और लक्ष्य जो हुआ करते थे इस एजुकेशन के इस समय के। फिर है करेक्टर फॉर्मेशन, तो अपने चरित्र को जो है अच्छा निर्माण करना। चरित्र निर्माण का मतलब था कि उस टाइम जो फोकस किया जाता था नैतिकता और आपके व्यवहार, सबसे उच्च कोटि पर रखा गया था आपके नैतिकता यानी कि आपकी मोरालिटी को और आपके व्यवहार को, बिहेवियर को। इन दो चीजों को जो है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती थी कि आप किस तरह का बर्ताव रखते हैं, बहुत ही अच्छे से व्यवहार करना चाहिए। उस समय के और आज समय की अगर हम बात करें या कंपैरिजन करें तो आप देखते हैं कि आज के बच्चे जो है बहुत ही ऐसे तू तड़ाक से बात करते हैं। तो हम कहते हैं कि पहले के जो हम हमारे घर में अगर कोई बुजुर्ग होगा वो कहेंगे कि इनको बात करने की तमीज नहीं रही है ना। तो सोचो वैदिक पीरियड की अगर बात करें 600 साल, मतलब जब 600 ईस्वी की हम बात कर रहे हैं ईसा पूर्व की, तो उस समय तो किस तरह से कितने अच्छे से प्रेम से रहते होंगे सभी एक दूसरे से, कितने अच्छे से बातचीत होती होगी, है ना। तो वो सब चीजें क्यों क्यों शिक्षा दी जाती थी, उसमें क्या किया जाता था, करेक्टर को बिल्ड किया जाता था, फॉर्मेशन उसकी की जाती थी। तो ये भी आपका जो है एम आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट एम हमारा आता है इसमें development of all round personality. तो पूरी तरह से जो है सारे के सारी अपनी डेवलपमेंट को डेवलपमेंट करना, यानी कि ऑल राउंड पर्सनैलिटी जो भी आपका व्यक्तित्व है उसको डेवलप करना। नेक्स्ट इसमें ही जो है ऑलराउंड में हॉलिस्टिक डेवलपमेंट की बात की गई है। हॉलिस्टिक डेवलपमेंट क्या होती है? तो हॉलिस्टिक डेवलपमेंट होती है कि आपका जो है ऑल ओवर विकास होना, आपका संज्ञानात्मक विकास होना, आपका शारीरिक विकास होना, आपका जो है शिक्षा के तौर पे विकास होना, है ना, फिजिकल, मेंटली, कॉग्निटिव, मेंटल और कॉग्निटिव वैसे एक ही हो गया आपका, इमोशनली बिल्ड होना, मोरालिटी डेवलपमेंट होना एक्सेट्रा, ये सारे के सारे जो है, ठीक है, ये सारे के सारे विकास आप में होना, इसको हम कहते हैं हॉलिस्टिक डेवलपमेंट, यानी कि पूर्ण विकास, सर्वांगीण विकास होना हिंदी में। फिर आता है स्ट्रेस ऑन सोशल ड्यूटीज। तो यहाँ पे जो है स्ट्रेस ऑन सोशल ड्यूटीज की भी जो है बात की गई है कि एक स्टूडेंट जो था वो सेल्फ सेंटर्ड लाइफ को, आ, मतलब अगर एक स्टूडेंट की बात करें कि मान लो कोई स्टडी कर रहा है, है ना, मैं यहाँ पे बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म में लिख देती हूँ आपको, बिल्कुल दो वर्ड्स में अगर कहूँ, कोई स्टूडेंट है वो सेल्फ सेंटर्ड ना हो जाए, ठीक है, वो सेल्फ सेंटर्ड मतलब सिर्फ अपने पे जो है केंद्रित ना हो जाए, बल्कि उसे जो है सभी के जो है बारे में ध्यान रहे, एज अ, एज अ कह सकते हैं कि एज अ फादर वो रोल प्ले करे, एज अ हस्बैंड वो रोल प्ले करे, एज अ सन वो रोल प्ले करे, एज अ अगर कोई लड़की ग्रहण कर रही है शिक्षा को तो as a wife role play करे, as a girl role play करे, एज अ एक्सेट्रा एक्सेट्रा, है ना, तो वो सारे रोल अच्छे से प्ले कर सके, यानी कि सोशल ड्यूटीज को जो अच्छे से निभा सके। फिर है promotional promotions of social efficiency and welfare. तो ये भी जो है इसमें क्या बात करता है, ये बात करता है कि इंडिविजुअल पर फोकस ना करके यहाँ पे क्या किया जाएगा, अच्छा इंडिविजुअल तो ऊपर वाला था, इंडिविजुअल पर फोकस नहीं करेगा। ने, नेक्स्ट जो है promotions of social efficiency. Social efficiency की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो क्या होगा, स्किल डेवलपमेंट पर फोकस किया जाएगा। किस पे? स्किल डेवलपमेंट, ताकि वो वेलफेयर की बात कर सके। वेलफेयर मतलब यानी कि कल्याणकारी चीजों की जो है बात कर सके, जो है अपने लिए जो है क्या बन सके, वो अपनी आजीविका को कमाने के लिए जो है सेल्फ डिपेंडेंट हो सके, ऐसा ना हो कि दूसरे पर निर्भर रह जाए। तो ये सब चीजें जो है आपने जो देखी, ये एम्स थे उसके, उद्देश्य थे आपके किसके, ये उद्देश्य थे आपके वैदिक एजुकेशन के। तो ये सारी की सारी जो है वैदिक एजुकेशन ही थी आपकी, जो मोस्ट एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट थे आपके लिए। और आई होप कि आपको ये क्लास मेरी अच्छी लगी होगी। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट कई बार कमेंट करते हैं कि इंग्लिश मीडियम रखिए, हिंदी मीडियम रखिए, तो देखिए बाइलिंगुअल ही रहता है, पहले ही क्लियर कर देती हूँ मैं अपनी क्लासेस में, बाइलिंगुअल ही रहता है। ऐसे कोई मुझे नहीं लगता है कि कोई ऐसा वर्ड आया होगा जो इंग्लिश वालों को हिंदी में समझ नहीं आया होगा और हिंदी वालों को जो है वो इंग्लिश में समझ नहीं आया होगा। तो आई होप कि आपको क्लास बहुत अच्छे तरीके से जो है अंडरस्टैंड हुई होगी और आप कमेंट और जो है आप लाइक ज़रूर किया करो वीडियो को, क्योंकि ये आपका जो है आपका हमारे लिए जो है रेनफोर्समेंट का काम करता है, यानी कि मुझे भी प्रोत्साहित करता है कि मैं आपके लिए जो है और ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस लाऊं, क्योंकि आपकी अगर मैं उम्मीद हूँ तो मैं जो चाहती हूँ कि आप जो है ढेर सारे कमेंट और लाइक ज़रूर करें वीडियो को, ताकि मुझे एहसास हो, एक एक मिनट मुझे एहसास हो कि कोई मेरी क्लास का जो है वेट कर रहे हैं और मुझे उनके लिए जो है क्लास प्रिपेयर करनी है। तो आज हमने ये टॉपिक देख लिया है, कल हम इसी के जो है क्वेश्चंस देखेंगे इसी टॉपिक के, और साथ में जो है study service जो है Online coaching अकेडमी है। अगर आप अदर एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में तो आप study service ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपके जो है जैसे पटवारी का हो गया आपका, पेपर नंबर वन हो गया आपका, और आपके जो है टैट के हो गए, टीजीटी कमीशंस के हो गए एक्सेट्रा। बहुत सारे जो है कोचिंग्स ऑनलाइन चलती रहती है हमारी, जिसमें डेली क्लासेस होती है इवनिंग में चार बजे से लेकर के दस बजे के बीच में टाइमिंग रहता है हमारी क्लासेस का। तो डे में आप अपना जो भी जॉब कर रहे हैं या अपनी प्रिपरेशंस कर रहे हैं या फिर आप जो है आप हाउस वाइफ है तो आप जो है आराम से काम कर सकते हैं, इवनिंग में अपनी क्लासेस लगवा सकते हैं। साथ ही साथ में ये व्हाट्सएप नंबर रहता है seven five nine one zero four six six double zero. And next topic जो हम डिस्कस करेंगे बुद्धिस्ट एजुकेशन सिस्टम पे होगा हमारा। वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। और हमारे साथ इसी तरह से बने रहने के लिए थैंक यू सो मच. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।